सभी दर्शकों को नारत प्रणा विक्रम समवत 2080 चैत्रशुकलत रयोजशी मंगलवार समाचार सार में आपका हार्दिक स्वागत है आईए विडियो के माध्यम से जानते हैं आज के समाचार पत्र क्या बता रहे हैं समाचार पत्रों के अनुसार राहुल गांधी के सदस्यता निलंबन विशय में कॉंग्रेस पार्टी ने एक प्रकार से अपना शक्ती प्रदर्शन किया है जिसमें वो निश्चित रूप से बीजेपी पर हावी होती दिख रही है वही बीजेपी की वयानबाजी से प्रतीत हो रहा है कि पार्टी ने इस संदर्भ में घुटने टेक दिये है ऐसा समाचार पत्रों का भाव है दूसरी और रामनवमी के बाद से बंगाल और बिहार से सांप्रदायक तनाफ लगातार चिंता का कारण बना हुआ है उधर चीं के साथ सीमा विवाद लगातार अपना सर उठा रहा है इसी के साथ भूटान के राजा के भारत दौरे की खबर इस विवाद पर भारत की रणनीतिक पहल की दिशा में कूटनीतिक प्रयास के रूप में देखा जा सकता है वही प्रधान मंत्री द्वारा भर्ष्टाचार पर CBI से अनुरोध आज के सभी समाचारों की प्रमुक हैडलाइन है इन सब के बीच राश्ट्रिय औश्धी मूल्य निर्धारन प्राधिकरन द्वारा दवाओं के मूल्यों में कमी का प्रावधान और बेमौसमी बरसात पर सुरक्षा चक्र बने पराली का समाचार राहत देने वाला है इन खबरों को विस्तरित रूप से अध्यन करने हेतु हमारा अनुरोध है आप समाचार पत्र करीदे और पढ़े क्यूंकि समाचारों की सार्थक्ता आज भी प्रिंट मीडिया से सार्थक होती है इसी के साथ कल तक के लिए आपकी अनुमती चाहते हैं हमारे प्रयास के संदर्भ में आप यदि कुछ सुझाव देना चाहे तो आप कमेंट बॉक्स आपकी प्रतीक्षा में सदैव ततपर रहेंगे आपका दिन शुभ हो आप स्वस्थ रहे मस्थ रहे